जय।
तुम क्या कर रहे हो अमित?
मैं संख्याएँ लिख रहा हूँ।
ओ, प्राकृतिक संख्याएँ। क्या तुम जानते हो कि यदि हम इसमें शून्य जोड़ दें तो उन संख्याओं को क्या कहते हैं?
मैं जानता हूँ, अब ये पूर्ण संख्याएँ बन गई हैं।
और अब ये क्या है?
ऋणात्मक संख्याएँ,
हाँ, ये ऋणात्मक संख्याएँ हैं और इन संख्याओं के समूह को पूर्णांक कहते हैं।
परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ, ये क्या होती हैं?
क्या तुम जानते हो कि दूसरे प्रकार की संख्याएँ भी होती हैं, जिन्हें परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ कहते हैं?
परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ, ये क्या होती हैं?
आओ इनके बारे में विस्तार से चर्चा करें।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। पूर्णांकों, परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं को परिभाषित करना। संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्याओं को निर्धारित करना। वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार को प्राप्त करना। संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं को प्राप्त करना। वास्तविक संख्याओं का योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन करना और वास्तविक संख्याओं के लिए घातांक के नियम बताना। संख्या रेखा पर संख्याएँ। संख्या रेखा पर स्थित एक, दो, तीन, चार इत्यादि संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ कहलाती हैं। प्राकृतिक संख्याओं को n चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। यदि हम प्राकृतिक संख्याओं के साथ शून्य शामिल कर दें तो इन संख्याओं को पूर्ण संख्याएँ कहते हैं। पूर्ण संख्याओं को W चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। ये सभी संख्याएँ सभी ऋणात्मक संख्याओं के साथ सम्मिलित रूप से पूर्णांक कहलाती हैं। पूर्णांकों को Z चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। परिमेय संख्याएँ। अब यदि हम संख्या शून्य और एक या एक और दो के बीच की संख्याओं को देखें तो हम एक बटा चार, तीन बटा चार इत्यादि संख्याएँ देखते हैं। इन संख्याओं का संग्रह परिमेय संख्याएँ कहलाता है। परिमेय संख्याओं को चिन्ह Q से प्रदर्शित करते हैं। परिमेय संख्याओं को P बटा Q के रूप में लिखते हैं, जहाँ P और Q पूर्णांक हैं और Q शून्य नहीं है। क्या दो एक परिमेय संख्या है? हाँ, दो एक परिमेय संख्या है, क्योंकि इसे P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं और यहाँ Q एक है, जो कि शून्य के बराबर नहीं है।
इस प्रकार दस घटा दस घटा पच्चीस इत्यादि भी परिमेय संख्याएँ हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्याओं में प्राकृतिक संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ और पूर्णांक सम्मिलित हैं। उदाहरण, आइए जानें कि दो दी हुई संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ किस प्रकार ज्ञात करते हैं। दी गई संख्याएँ एक और दो हैं। मान लीजिए कि एक आर है और दो एस है। आर और एस के बीच परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के लिए हमें इनका योग करना होगा और योगफल को दो से विभाजित करना होगा। परिणाम स्वरूप हमें एक धन दो बटा दो यानी तीन बटा दो प्राप्त होगा। अतः एक और दो के बीच की परिमेय संख्या तीन बटा दो होगी। इसी प्रकार एक और तीन बटा दो के बीच की परिमेय संख्या पाँच बटा चार होगी। अपरिमेय संख्याएँ। आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि क्या ऐसी भी संख्याएँ होती हैं जो p बटा q के रूप में नहीं होती। हाँ, ऐसी भी संख्याएँ हैं जो p बटा q के रूप में नहीं लिखी जा सकती। उन संख्याओं को अपरिमेय संख्याएँ कहते हैं। उदाहरण स्वरूप वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन, वर्गमूल सात, शून्य दशमलव एक शून्य, एक एक शून्य, एक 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 शून्य, एक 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 शून्य, पाई इत्यादि। यदि हम सभी परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं को एक झोले में एकत्रित करें तो संख्या रेखा पर कोई संख्या नहीं बचेगी और इस संग्रह को हम वास्तविक संख्याएँ कहते हैं। अतः एक वास्तविक संख्या या तो परिमेय होती है या अपरिमेय। संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्याएँ। अब हम संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्याओं को निर्धारित करना सीखेंगे। आओ देखें कि वर्गमूल दो संख्या रेखा पर कहाँ स्थित है। इसके लिए हम पहले एक एकक वर्ग ओ ए बी सी लेंगे, जिसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई एक एकक हो। पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करके ओ बी वर्ग बराबर होगा एक वर्ग धन एक वर्ग के, या ओ बी एक वर्ग जमा एक वर्ग के वर्गमूल के बराबर होगा, जो कि दो के वर्गमूल के बराबर होगा। संख्या रेखा पर वर्गमूल दो को निरूपित करने के लिए हम इस बात का ध्यान रखते हुए कि शीर्ष शून्य के साथ संपाती बना रहे, वर्ग को संख्या रेखा पर स्थानांतरित करेंगे।
अब प्रकार के प्रयोग से O को केंद्र और OB को त्रिज्या मानकर संख्या रेखा पर एक चाप खींचिए। इस बिंदु को P नाम दीजिए। यह बिंदु P संख्या रेखा पर वर्गमूल दो के संगत है। संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्याएँ भाग दो। इसी प्रकार संख्या रेखा पर तीन का वर्गमूल निर्धारित करने के लिए हम OB के लंबवत एकक लंबाई के BD का निर्माण करेंगे। फिर पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार OD बराबर दो वर्ग के वर्गमूल जमा एक वर्ग के वर्गमूल के बराबर है, जो कि तीन के वर्गमूल के बराबर है। अब केंद्र O और त्रिज्या OD के साथ प्रकार के प्रयोग से हम संख्या रेखा को बिंदु Q पर काटता हुआ एक चाप खींचेंगे। बिंदु Q संख्या रेखा पर तीन के वर्गमूल के संगत है। वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार। हम वास्तविक संख्याओं के बारे में सीख चुके हैं। अब हम वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार के बारे में सीखेंगे। इस प्रसार से हम परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बारे में विभेद कर सकते हैं। आइए पहले परिमेय संख्याओं को लें। हम इन तीन संख्याओं का दशमलव प्रसार ज्ञात करेंगे। यहाँ हम देख सकते हैं कि दस बटा तीन के दशमलव प्रसार में हमें शेष एक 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 प्राप्त हुआ। इसी प्रकार सात बटा आठ का दशमलव प्रसार से शेष छह, चार, शून्य प्राप्त हुआ और एक बटा सात का शेष तीन, दो, छह, चार, पाँच, एक है। वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार। द्वितीय, इन सभी उदाहरणों में आपने कुछ ध्यान दिया? ध्यान दीजिए कि शेष या तो एक चरण के बाद शून्य हो जाता है या फिर खुद को दोहराता है। आइए इन सभी मामलों को एक एक करके देखें। पहली स्थिति, यदि शेष शून्य हो जाता है तो दशमलव प्रसार कुछ निश्चित चरणों के बाद समाप्त हो जाता है। ऐसी संख्याओं का दशमलव प्रसार शांत होता है। दूसरा मामला, यदि शेष कभी भी शून्य नहीं होता या स्वयं को दोहराता नहीं है तो ऐसी संख्याओं का दशमलव प्रसार अनवसानी आवर्ती होता है। उदाहरण, आइए एक उदाहरण देखें। एक बटा तीन एक परिमेय संख्या है। एक बटा तीन का दशमलव प्रसार शून्य दशमलव तीन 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 इत्यादि है।
जैसा कि हम देख सकते हैं कि तीन की यहाँ पुनरावृत्ति हो रही है। इसे हम शून्य दशमलव तीन बार के रूप में लिखते हैं। आइए एक और उदाहरण लें। एक बटा सात का दशमलव प्रसार शून्य दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात एक चार दो आठ पाँच सात है। यहाँ एक चार दो आठ पाँच सात आवर्ती है। अतः हम इसे शून्य दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात बार के रूप में लिख सकते हैं। अतः यदि एक संख्या परिमेय है तो इसका दशमलव प्रसार या तो शांत होगा या अनवसानी आवर्ती होगा। दूसरे शब्दों में, यदि किसी संख्या को दशमलव प्रसार शांत या अनवसानी आवर्ती है तो वो एक परिमेय संख्या होगी। और हम उन संख्याओं को क्या कहेंगे जिनका दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती हो? वे संख्याएँ अपरिमेय संख्याएँ हैं। उदाहरण स्वरूप, वर्गमूल दो, पाई इत्यादि। संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं का निरूपण। हम जानते हैं कि प्रत्येक वास्तविक संख्या का एक दशमलव प्रसार होता है। वह दशमलव प्रसार संख्या रेखा पर इसे निरूपित करने में हमारी सहायता करता है। आइए दो दशमलव छह छह पाँच को संख्या रेखा पर निरूपित करें। हम जानते हैं कि ये दो और तीन के बीच कहीं होगा। इसे दस भागों में विभाजित करने की कल्पना कीजिए। संख्याओं के स्पष्ट दृश्य के लिए अब पहला भाग दो दशमलव एक को निरूपित करता है और दूसरा भाग दो दशमलव दो को इत्यादि। यहाँ दो दशमलव छह और दो दशमलव सात के बीच स्थित होगा। अब दो दशमलव छह और दो दशमलव सात के बीच के भाग पर ध्यान केंद्रित कीजिए। इसे भी फिर से दस भागों में विभाजित कीजिए। पहला भाग दो दशमलव छह एक को निरूपित करता है और दूसरा भाग दो दशमलव छह दो को इत्यादि। पुनः दो दशमलव छह छह पाँच, दो दशमलव छह छह और दो दशमलव छह सात के बीच स्थित होगा। आइए अब रेखा के इस भाग पर ध्यान दें और इसे दस बराबर भागों में विभाजित करने की कल्पना करें। पहला भाग दो दशमलव छह छह एक को निरूपित करेगा और दूसरा भाग दो दशमलव छह छह दो को इत्यादि। दो दशमलव छह छह पाँच इस उप विभाजन का पांचवां चिन्ह है।
कल्पना की सहायता से संख्या रेखा पर संख्याओं के निरूपण को देखने के इस पराक्रम को उत्तरोत्तर आवर्धन पराक्रम कहा जाता है। वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएँ। क्या आप बता सकते हैं कि दो परिमेय संख्याओं को योग, व्यवकलन, गुणन या विभाजन से क्या प्राप्त होता है? हमें एक परिमेय संख्या प्राप्त होती है, लेकिन यदि हम अपरिमेय संख्याओं का योग, व्यवकलन, गुणन या विभाजन करते हैं तो हमें सदैव एक अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। अब सोचिए, यदि हम एक परिमेय संख्या का किसी अपरिमेय संख्या से योग या गुणन करें तो हमें क्या प्राप्त होगा? हमें जो परिणाम प्राप्त होगा वह एक अपरिमेय संख्या होगी। आइए अब कुछ उदाहरण देखें। उदाहरण, आइए दो वर्गमूल दो जमा पांच वर्गमूल तीन और वर्गमूल दो घटा तीन वर्गमूल तीन का योग करें। हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं। इस प्रकार हमें जो उत्तर प्राप्त होगा वह तीन वर्गमूल दो जमा दो वर्गमूल तीन है। आइए अब आठ वर्गमूल पंद्रह को दो वर्गमूल तीन से विभाजित करें। इसे हम इस प्रकार लिखेंगे। आठ वर्गमूल पंद्रह को हम आठ वर्गमूल तीन और वर्गमूल पांच के गुणन के रूप में लिख सकते हैं। इस प्रकार हमें जो उत्तर प्राप्त हुआ वह चार वर्गमूल पांच है। अतः इन उदाहरणों से हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि परिमेय संख्याओं का अपरिमेय संख्याओं से योग या व्यवकलन अपरिमेय होता है और किसी गैर शून्य परिमेय संख्या का किसी अपरिमेय संख्या से गुणन या अनुपात अपरिमेय होता है। सर्वसमिकाएं। आइए अब वर्गमूलों से संबंधित कुछ सर्वसमिकाएं देखें। मान लीजिए कि a और b दो धनात्मक वास्तविक संख्याएँ हैं, तब a b का वर्गमूल वर्गमूल a गुणा वर्गमूल b के बराबर होगा। वर्गमूल a बटा b वर्गमूल a बटा वर्गमूल b के बराबर होगा। वर्गमूल a धन वर्गमूल b का वर्गमूल a ऋण वर्गमूल b से गुणन करने पर परिणाम a ऋण b प्राप्त होगा।
ए धन वर्गमूल बी का ए ऋण वर्गमूल बी से गुणन करने पर परिणाम वर्ग ए ऋण बी प्राप्त होगा। वर्गमूल ए धन वर्गमूल बी गुणा वर्गमूल सी धन वर्गमूल डी बराबर होगा वर्गमूल ए सी धन वर्गमूल ए डी धन वर्गमूल बी सी धन वर्गमूल बी डी के। वर्गमूल ए धन वर्गमूल बी पूरे का वर्ग बराबर होगा ए धन दो वर्गमूल ए बी धन बी के। इन सर्वसमिकाओं का प्रयोग हम विभिन्न व्यंजकों के प्रयोग में कर सकते हैं। हर का परिमेयकरण। अब इस संख्या को देखें। संख्या रेखा पर इसकी स्थिति बताना कठिन है, लेकिन हम इसके हर का परिमेयकरण कर सकते हैं। इससे हर एक परिमेय संख्या बन जाएगा और हम आसानी से संख्या रेखा पर इसकी स्थिति बता सकते हैं। तो आइए हम हर का परिमेयकरण करना सीखें। क्योंकि यहाँ दो का वर्गमूल अपरिमेय है, इसलिए यदि हम इसका स्वयं से गुणन कर दें तो यह परिमेय हो जाएगा। अतः परिमेयकरण के लिए हम एक बटा वर्गमूल दो का वर्गमूल दो बटा वर्गमूल दो से गुणन कर देंगे, क्योंकि यह एक के बराबर होता है। इसलिए एक बटा वर्गमूल दो बराबर होता है वर्गमूल दो बटा दो के। अब एक बटा वर्गमूल दो को संख्या रेखा पर निरूपित करना आसान है। यह शून्य और वर्गमूल दो के मध्य स्थित है। वास्तविक संख्याओं के लिए घातांक नियम। घातांक के नियमों को याद कीजिए। यहाँ ए को आधार तथा m और n को घातांक कहते हैं। यहाँ अनुमान लगाइए कि a की घात शून्य क्या होगा। हाँ, a की घात शून्य एक होगा। आइए अब मान लें a शून्य से बड़ी धनात्मक संख्या है तथा p और q परिमेय संख्याएँ हैं। तब हम ये कह सकते हैं, गुणन में यदि आधार समान हो तो घातांकों का योग होता है। गुणन में एक ही आधार के दो घातांकों का आपस में गुणन होता है। विभाजन में जब आधार समान होता है तो घातांकों का व्यवकलन होता है। और जब घातांक समान हो लेकिन आधार भिन्न हो और उनका गुणन हो रहा हो तो हम घातांक को उभयनिष्ठ के रूप में ले लेते हैं। उदाहरण, आइए अब इन सर्वसमिकाओं के प्रयोग से कुछ उदाहरणों को हल करें। आइए पहले को सरल बनाएँ। तीन का घात एक बटा पांच है और पूरे का घात चार है। एक बटा पांच का चार से गुणन करने पर चार बटा पांच प्राप्त हुआ। अतः इसका उत्तर तीन की घात चार बटा पांच। आइए अब दूसरा उदाहरण देखें। तेरह की घात एक बटा पांच गुणा सत्रह की घात एक बटा पांच बराबर है तेरह गुणा सत्रह पूरे की घात एक बटा पांच, जो कि दो सौ इक्कीस की घात एक बटा पांच के बराबर है। क्या आप जानते हैं प्रसिद्ध गणितज्ञ और दार्शनिक पाइथागोरस का ग्रीस निवासी अनुयायी पाइथागोरियन पहला व्यक्ति था, जिसने 400 ईसा पूर्व उन संख्याओं की खोज की जो परिमेय नहीं थीं। इन संख्याओं को अपरिमेय संख्याएँ कहा जाता है। ग्रीक का जीनियस गणितज्ञ आर्किमिडीज ही वह पहला व्यक्ति था जिसने पाई के दशमलव प्रसार में अंकों को अभिकलित किया था। उसने दिखाया कि तीन दशमलव एक चार शून्य आठ चार पांच छोटा है पाई छोटा तीन दशमलव एक चार दो आठ पांच सात होता है। महान भारतीय गणितज्ञ और खगोलविद आर्यभट्ट चार सौ छिहत्तर से 550 ईस्वी ने इसका दशमलव के चार स्थानों तक पाई का शुद्ध मान तीन दशमलव एक चार एक छह ज्ञात किया था। उच्च चाल कंप्यूटरों और उन्नत कलन विधियों का प्रयोग करके एक दशमलव दो चार ट्रिलियन से भी अधिक दशमलव स्थानों तक पाई का मान अभिकलित किया जा चुका है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। किसी संख्या को हम परिमेय संख्या कहते हैं यदि इसे p बटे q के रूप में लिखा जा सके, जहाँ p और q पूर्णांक हों और q बराबर ना हो शून्य से। किसी संख्या को अपरिमेय संख्या कहते हैं यदि इसे p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सके, जहाँ p और q पूर्णांक हों और q बराबर ना हो शून्य से। किसी परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है या अनवसानी आवर्ती होता है। किसी अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अनवसानी अनावर्ती होता है।
वास्तविक संख्याएँ सभी परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं का संग्रह होती हैं। धनात्मक वास्तविक संख्याओं a और b के लिए निम्नलिखित सर्वसमिकाएँ सिद्ध हैं। एक बटे वर्गमूल a जमा b के हर का परिमेयकरण करने के लिए हम इसमें वर्गमूल a घटा b बटे वर्गमूल a घटा b का गुणन करते हैं, जहाँ a और b पूर्णांक हैं। मान।